हेलो फ्रेंड्स, आज एक बार फिर से आपके सामने मैं अपने Mathematics के कुछ बेसिक कंसेप्ट लेके, जैसा कि हमने angle तक कंप्लीट कर लिया, हम आगे देखेंगे शेप्स। तो आज हम 2D shapes देखेंगे। तो आइए बिना समय गवाए हम शुरू करें अपना आज का टॉपिक 2D shapes. क्या है 2D shapes, देखें हम सबसे पहले क्या है। अगर हम इन्हें सिंपली डिफाइन करें तो क्या है 2D shapes, a flat plane shape. अब फ्लैट प्लेन से क्या मतलब है कि ये जो शेप होगी, अगर आप देखिए तो ये हमारा जो बोर्ड है, अगर लेंथ और ब्रेथ की बात करें तो हम बोलेंगे ये फ्लैट है और प्लेन है, यानी कि जो फ्लैट प्लेन शेप होगी उसमें सिर्फ लेंथ और ब्रेथ होगी, लेंथ और उसके बाद दूसरी क्या है हमारी ब्रेथ होगी, ठीक है। ये दोनों चीज़ें इसमें होंगी। इसके अलावा यानी कि हाइट या जो थिकनेस होगी वो इसमें नहीं होगी इन शेप्स में, ठीक है। 2D shapes का मतलब ये था। अब हम आगे देखेंगे कि 2D shapes कौन-कौन सी हैं। ये आपने समझ लिया कि 2D shapes कैसी होती हैं। अब हम देखेंगे कि कौन-कौन सी होती है। हाँ, तो सबसे पहले हम जिस शेप की बात करेंगे 2D shape की, वो हमारे पास जैसे हमारे सामने बोर्ड लगा हुआ है, तो बोर्ड की क्या शेप है, Rectangle टाइप है। मैं आपको बताऊंगा Rectangle क्या होता है और इसकी कैसी शेप होती है। सबसे पहले देख लीजिए क्या है ये, ये बोर्ड है हमारा, ये बोर्ड की शेप है, तो ये क्या है, Rectangle हमारा, ठीक है। उसके बाद हम इसे डिफाइन कैसे करेंगे rectangle. A rectangle has four sides and four corner. क्या हुआ कि एक Rectangle होता है उसकी फोर साइडें होती हैं, ठीक है, और उसके बाद फोर corner, यानी कि अगर फोर साइडें होंगी तो उसके फोर corner होंगे। कोई शेप है अगर उसकी फोर चार, अ, साइडें हैं उसकी, तो उसके बाद चार corner होंगे, ये बात अंडरस्टूड है। उसके बाद क्या है कि अगर चार corner होंगे तो उसमें चार angle भी बनेंगे, ठीक है। ये इसकी चार साइडें होगी और ये इसके ये angle हो गए, ठीक है, और corner भी हो गए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, इसमें स्पेशल कंडीशन क्या है कि इसका हर एक angle जो 90 डिग्री का होना चाहिए। जब 90 डिग्री का होगा तो ही क्या होगा, ये दोनों आमने सामने वाली जो, अ, लाइनें होगी इसकी, उनकी लेंथ सेम होगी, और उसके बाद क्या होगा, एक दूसरे से ऑपोजिट, बिल्कुल ऑपोजिट होंगी, पैरेलल होंगी, यानी कि हम उन लाइनों को कहीं भी ले जाएं वो एक दूसरे से टच नहीं होंगी। तो ये कंडीशन बन रही है इधर। पूरी डिफाइन क्या है मैं एक बार फिर से आपको एक्सप्लेन कर दूं। ये rectangle has four sides and four corners, ठीक है। दस ये Rectangle हैज़ फोर angle, अगर चार corner है तो उसके चार angle भी होंगे और उसके angle क्या होंगे, 90 डिग्री के उनका मेजरमेंट होगा। The opposite, the opposite have same length and parallel, जो उसकी ऑपोजिट साइड होंगी Sides होंगी हैव सेम लेंथ, और उनकी सेम लेंथ हो, अपोजिट साइड की सेम लेंथ होगी और वो एक दूसरे से पैरेलल होंगी। ठीक है, ये था हमारा Rectangle. अब हम कुछ आपको अगर एग्जांपल दिखाएं, मैंने आपको डिफाइन करने से पहले ही एग्जांपल बता दी थी कि ये हमारा जो बोर्ड है ये Rectangle की शेप में है, और जो जिस सेल फोन में या जिस मोबाइल फ़ोन में आप ये वीडियो देख रहे हो ये भी आपका Rectangle की शेप में है। तो हम नेक्स्ट देखते हैं Rectangle के बाद क्या है हमारा नेक्स्ट। Square को सिंपली डिफाइन करें, जो हमारी 2D शेप है क्या है, ये इसकी शेप है Square की। और उसके बाद इसे हम सिंपली अगर डिफाइन करेंगे क्या है, ए Square हैज़ फोर Sides, चार इसकी भी साइडें होंगी, फोर कॉर्नर्स, और इसके भी चार जो corner होंगे। उसके बाद क्या है, 90 डिग्री angle होगा सभी कॉर्नर्स का। सो देख लें हम, एक साइड दो तीन चार ये साइडें हो गई और ये चार इसके corner हो गए। ठीक है, उसके बाद इनका 90 डिग्री angle बनना चाहिए। ठीक है, देखो सभी का 90 डिग्री के angle बन रहा है। ठीक है, उसके बाद क्या है, all four sides are equal in length, और क्या होनी चाहिए, सभी चार साइडों की जो लेंथ है इक्वल होनी चाहिए, तभी ये जाके Square बनेगा। देखो <clears throat> सभी की लेंथ इक्वल है, तो ये हमारा क्या हो गया, एक Square हो गया। उसके बाद अगर हम इसकी एक एग्जांपल देखें तो क्या है, हमारे पास कैरम बोर्ड होता है। ये देखो स्पेशली शेप भी बन ही गई है, ये हमारे पास कैरम बोर्ड है। ठीक है, ये चार कैरम बोर्ड के भी corner होते हैं, सेम जो शेप इसकी कैरम बोर्ड की होती है। ये हमारी सी Square की। अब हम नेक्स्ट देख, अब हमारे पास जो थर्ड शेप आ रही है वो हम डिस्कस करेंगे Triangle की। आइए देखते हैं क्या है। ये है हमारा Triangle, ऐसी शेप है Triangle की। उसके बाद जैसा कि हम इसे अगर देखें तो क्या है Triangle, अगर हम इसे अलग-अलग करके देखेंगे तो ये ऐसा लग रहा है कि दो वर्ड से मिलकर फॉर्म्ड है ये। इसकी फॉर्मेशन जो दो वर्ड से मिलकर है, क्या है वो, ट्राई और angle. ट्राई का मतलब हो गया सीधे तीन और angle का मतलब हो गया हमारे ये तीन angle, जैसा कि हमने पढ़ा हुआ है तीन angle, तीन angle होंगे तो Triangle बनेगा। ठीक है, Triangle है थ्री Sides. अब हम डिफाइन करें तो क्या है, Triangle की तीन साइडें होती हैं, उसके बाद थ्री कॉर्नर्स होते हैं, तीन ही इसके corner होते हैं। Corner है ये, इसकी तीन साइडें हो गई, उसके बाद ये तीन corner हो गए, और corner है तो तीन ये angle बनाएगा। ये हमारे तीन angle हो गए Triangle में। ठीक है, ये इसकी पहचान हो गई। उसके बाद हम एग्जांपल देखें तो अगर हम सिंपल एग्जांपल देखें तो जैसा हम कभी ड्राइविंग कर रहे होते हैं तो हमारे पास जो ट्रैफिक जो साइन बोर्ड होते हैं वो हमारे उनमें जो हमारे वो Triangle के भी होते हैं, ठीक है। वो हमारी सिंपल सी एक डेफिनेशन हो गई Triangle की। तो अब हम नेक्स्ट शेप देखते हैं क्या है हमारी वो। अब जो हम फोर्थ शेप डिस्कस करेंगे वो है हमारी Circle की। तो Circle कैसा होता है आइए देखते हैं। ये हमारी शेप है Circle की, ठीक है। वो Circle क्या होता है, राउंड इन शेप होता है। ये जैसे हम डिफाइन कर रहे हैं Circle, ये Circle is round in shape, यानी कि इसकी गोल आकृति होती है, तो ये गोल ही है, ठीक है। उसके बाद क्या है, it has curve line. तो क्या होती है इसकी कर्व लाइन होती है, जैसे कि हमने पढ़ा था कर्व लाइन क्या होती है। यस, इस टाइप की जो लाइनें होती है ये कर्व लाइन होती है। ये पूरा Circle जो कर्व लाइन से मिलकर बना हुआ है, ये हमारी होगी डिफाइन। तो इसके बाद क्या है, ये हमने शेप भी दिखा दी आपको। उसके बाद कुछ एग्जांपल अगर हम लें, सबसे पहले एग्जांपल क्या है हमारी चपाती की। जो हमारी चपाती है वो राउंड इन शेप होती है। तो उसके बाद क्या है, हमारे कॉइन्स, जो हमारे कॉइन्स होते हैं वो भी राउंड इन शेप होते हैं। ये हमारी दो एग्जांपलें हो गई। तो ये था हमारा Circle. Circle के बाद हम शेप डिस्कस करेंगे वो है हमारी Pentagon. और क्या है इसमें, ये Pentagon has five side and five corner. इसकी क्या होंगी, पांच जो इसकी साइडें होंगी, उसके बाद पांच ही corner होंगे। पांच corner यानी कि इसके पांच angle होंगे। ये इसकी साइडें होगी पांच, ठीक है, फाइव हो गई। उसके बाद ये पांच इसके corner हो गए, ठीक है। अगर इसके पांच corner है तो इसके angle पांच होंगे, ठीक है। ये हो गए इसके angle. ये थी Pentagon. इसके बाद जिसकी सिक्स साइड बेसिक जो हमारी ये थी हमारी जो बेसिक शेप थी। और आगे नेक्स्ट हम कुछ और देखेंगे। Thanks for watching.